नमस्कार दोस्तों मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्तों पस्थित हूँ आप सभी की सिवा में एक बहुत ही महतोपू जानकारी लेकर के जिहां कच्छी पपीते का ये ड्रिंक तुरंत होगा गठिया रोग का सफाया जिहां गठिया के दर्द से बहुत सारे लोग पिडित रहते हैं इसी से रिलेटेड आज का हमारा ये वाइस ओवर है आपने देखा होगा कि खास करके बुजूर्ग लोग जो होते हैं उनके पैरों में गठिये का दर्द रहता है जिसके कारण उनको असहनिय पीडा से कराहना पड़ता है चीक पुकार के कारण घर वाले भी मांसिक रूप से परिशान रहने लगते हैं और उनके इलाज के लिए कुछ न कुछ नया करते रहते हैं लेकिन कोई फायदा नहीं मिलता है इसी कड़ी में आईए आज हम आपको एक ऐसे ड्रिंक के बारे में बताने जा रहे हैं जिस ड्रिंक को पीने से एक हपते में ही काफी आरा जाना हो ये ड्रिंक पीने से जरूर ठीक हो जाता है गठिया का दर्द अगर रह रहकर पैर की उंगलियों घुटनों और एडियों में दर्द होता है तो समझ जाए कि आपके खून में यूरिक एसीड की मात्रा बढ़ गई है जब यूरिक एसीड हाथ पैरों के जोडों मे क्रिश्टल के रूप में जम जाता है तो उसे गठिया की बीमारी कहते हैं गठिया के दर्द को अंदेखा करने पर उठना बैठना मुश्किल हो जाता है इस मुश्किल समस्या को कच्चे पपीते का ड्रिंक दूर करने में मदद करता है अगर आपको हम जो बता रहे हैं इन आपको आराम मिलेगा आए सबसे पहले संकेत और लक्षन जानते हैं गठिया का दर्द अलग-अलग स्तरों पर होता है जैसे कि सूजन जोडों की कठोरता और जोडों के आसपास निरंतर दर्द ये सब इसके समानिय लक्षन हैं हात का उप्योग करने में असमर्थता पैरों म दर्द के कारण चलने में समस्या हमेशा थकान रहना बुखार अनिद्रा मांस पेशियों में दर्द और बदन दर्द शरीर में जड़ता ये सारे गठिया के लक्षन हैं अब आई ये जानते हैं इस रोग के कारणों के बारे में शरीर में इस्ट्रोजन की कमी के कारण आर् पैदा होना शुरू हो जाता है कई बार शरीर में आयरन और कैल्शियम की अति होने से भी असमस्य आपको हो सकती है पोशन की कमी के कारण भी कई बार हुमेटाइड अर्थराइटिस होता है जिससे जोड़ों में दर्द सूजन गांठों में अकड़न आ जाती है कच्छे पप लिजे अच्छे से जहां बरतन को क्लीन कर लिजे और उसमें पानी को ले करके उबाल लिजे इसके बाद एक मध्यम अकार का कच्छा पपीता लिजे और उसे अच्छी तरह से धो लिजे फिर पपीते के अंदर से बीज निकाल कर उन्हें फेक दीजे इसके बाद पपीते क चोटे चोटे टुकडे कर लीजिए इन पपीते के टुकडों को उबलते पानी में डाल कर पांच मिनट तक और उबाल दीजिए फिर इस उबले पानी में दो चम्मच ग्रिंटी की पत्तियां डाल लीजिए और थोड़ी देर के लिए उबाल लीजिए इस पानी को छान लीज आपके जोडों का दर्द आप खुद ही देखेंगे कि कुछे खपतों के अंदर ही आपको फायदा नजराने लगेगा जोडों के दर्द आपका मिठ जाएगा जी हाँ बस आपको इस पानी को लगातार पीना है निदंतर जैसे नौर्मलिया पानी पीते हैं वैसे इसका इस्त सक्से आप जरूर संपर्क करें वैसे तो ये बहुत ही कारगरदवा है इसके लिए तो दोस्तों ये थी आज की हमारी जानकारी आप सभी के लिए जिसके सहारे आप अपने जोडों के दर्द से छोटकारा पा सकते हैं अगले एपिसोड में हम आप सभी के साथ एक और बेहुत ही महतोपून जानकारी को लेकर के तब तक के लिए धन्यवाद नमस्कार दोस्तों